हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Digital Tyari चैनल पे। मैं श्रेयांस कोठारी लेके आया हूं दोस्तों बहुत शानदार एक किताब SP Bakshi की objective general english. दोस्तों जनरल english में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के लिए इससे बेहतर किताब बहुत ही मुश्किल है, बस आप लगातार इसी तरह से देखते चले जाइए। दोस्तों Preposition चैप्टर चल रहा है हमारा, चैप्टर नंबर 13, और उसको हम देखेंगे किस तरीके से आगे बढ़ाते चले जा रहे हैं। बस आप इसी तरीके से देखते चले जाइए, मजा ही आ जाने वाला है। बस इसी तरीके से कंटिन्यू करना है आपको। हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड्स पढ़ रहे हैं दोस्तों। एक एक वर्ड के बारे में बहुत ध्यान से गौर से देख रहे हैं कि किस तरह के वर्ड्स हैं। दोस्तों हर वर्ड के साथ कब कौन सा Preposition लगाना है वो हम सीख रहे हैं। यहां पे अभी तक जो हमने किए थे पिछले वाले वीडियो के अंदर आपने देखा होगा 169 नंबर तक हो चुका था। अब इसके आगे यानी 170 से आगे बढ़ते हैं दोस्तों। 170 नंबर पे और 171, 171 पे आप दोनों देख सकते हैं गार्ड दे रखा है। ध्यान से देखें दोस्तों, गार्ड के साथ अगेंस्ट है और गार्ड के साथ फ्रॉम है। ये दोनों ही चीजें हमें समझनी है दोस्तों। Guard against mistake and guards against temptation. मेरे को ये समझ आ रहा है दोस्तों कि कोई चीज के खिलाफ, कोई चीज के अगेंस्ट में दोस्तों अगर कोई मिस्टेक है, अगर कोई टेम्पटेशंस हैं, कोई ऐसी चीज है जो आपको गलती करवा रही है, उसके खिलाफ, जैसे you should guard against the wrong use of words, मतलब आप अपने जो गलतियां कर रहे हो उसके खिलाफ आपको गार्ड होना चाहिए। गार्ड का मतलब है प्रोटेक्शन होना चाहिए। आप जो गलतियां कर रहे हैं, मिस्टेक्स कर रहे हैं। आगे देखिए, the wrong use of words, words का जो आप गलत प्रयोग कर रहे हो, यानी आप एक गलती कर रहे हो। जब भी गलती की बात आएगी तो गार्ड अगेंस्ट हो जाएगा। और अगर किसी खतरे की बात आएगी, कोई भी चीज का खतरा हो सकता है, तो गार्ड फ्रॉम आ जाएगा। You should guard from him, तुम इससे बच के रहना, because he is a false of heart. आपको याद होगा हमने इसी सीरीज के अंदर फॉल्स ऑफ भी पढ़ाया था, फॉल्स ऑफ हार्ट, वह हार्ट से बड़ा ही बुरा है, मतलब गलत आदमी है, इससे हमेशा गार्डेड यानी बच के रहना यह कह रहा है। तो दोस्तों हम ये तासी बात कह रहे हैं कि अगर किसी खतरे से बचना है गार्ड फ्रॉम हो जाएगा, किसी मिस्टेक से बचना है तो गार्ड अगेंस्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते दोस्तों, दो और वर्ड है हमारे पास, ग्लैंस एट और ग्लैंस थ्रू। ग्लैंस एट का मतलब है दोस्तों क्विक लुक। आप कहीं चल रहे हैं, चलते चलते आपकी नजर कहीं पड़ी, क्विक लुक, बस एक बार नजर पड़ना, उसे कहते हैं ग्लैंस एट। सरसरी नजरों से देखना, सरसरी निगाहों से देखना, एक बार नजर पड़ना और छोड़ देना। दोस्तों ध्यान से देखेगा।
He glanced at her face and started nothing down her address, noting down her address. उसने कुछ नहीं किया, उसने एक बार उसके चेहरे को देखा, ग्लैंस एट यानी सिर्फ चेहरे को देखा बस, और फिर क्या किया, उसके एड्रेस को लिखने लग गया। मतलब और ज्यादा उसको और गौर से नहीं देखा, चेहरे को एक बार सिर्फ देखा और फिर अपना एड्रेस नोट करने लग गया। तो आपने यहां देखा सिर्फ एक नजर, सरसरी निगाहों से देखना, लेकिन ग्लैंस थ्रू का मतलब है गो थ्रू, ध्यान से देखना। He glanced through the letter in a hurry and handed it back to me. उसने पूरा लेटर ध्यान से देखा है, जल्दी देखा है लेकिन पूरा देखा है। Glance through is go through, पूरे को देखना, अच्छे से देखना, एक बार पूरे को अपनी नजरों से निकालना। सरसरी नजर से यानी ऊपर से देखा पेपर, आगे दे दिया, ग्लैंस्ड एट। ग्लैंस थ्रू ऊपर से नीचे पूरा देखा और आगे दे दिया, ग्लैंस्ड थ्रू। तो दोस्तों हमने देखा ग्लैंस के साथ थ्रू कब लगाते हैं और एट कब लगाते हैं। आगे देखिए दोस्तों, इस बार तो दो दो शब्दों का, ये दो शब्दों का एक जोड़ा, ये दो शब्दों का एक जोड़ा, एक और दो शब्दों का जोड़ा आ रहा है। इन दो शब्दों में क्या है दोस्तों, गुड एट, ये तो बहुत ही कॉमनली आपको याद ही कर लेना चाहिए, ये तो बहुत ही कॉमनली एग्जाम में आता है। गुड के साथ एट और बैड के साथ एट, इन दोनों के साथ ही एट आता है। कोई चीज में आप बहुत अच्छे हैं तो गुड एट, कोई चीज में आप बुरे हैं तो बैड एट। आपको कोई कार्य बहुत अच्छे से, आपका स्किल है, आपको बहुत अच्छे से आता है तो गुड एट आ जाएगा। जैसे आप एक्सपर्ट हैं किसी चीज में, he is good at piano, वो पियानो में तो एक्सपर्ट हैं, एक्सपर्ट है मतलब बहुत ही अच्छे से उन्हें आता है, गुड एट का प्रयोग करते हैं। और गुड फॉर आमतौर पे दोस्तों गुड फॉर का प्रयोग करते हैं गुड फॉर नथिंग, यानी गुड फॉर नथिंग का मतलब होता है आप उसको बिल्कुल नाकारा, बेकार, कोई काम का नहीं ऐसा मानते हैं। गुड फॉर नथिंग, वो अच्छा है, गुड है, किसी भी चीज के लिए नहीं, यानी वो किसी भी चीज के लिए अच्छा नहीं है, यानी वो किसी काम का नहीं है, बेकार जिसे आप कहते हैं हिंदी में, बेकार, नाकारा, उसे हम कहते हैं good for nothing. He is good for nothing fellow, मतलब वो तो कुछ काम का ही नहीं है, गुड फॉर नथिंग फेलो है। दो और शब्दों के जोड़े की जगह दोस्तों इस बार है हमारे पास तीन शब्दों का जोड़ा। हम देख रहे हैं दो दो वर्ड के जोड़े। सी, जोड़े से महत्वपूर्ण यहां पे हमारा ध्यान किधर होना चाहिए, किस शब्द के साथ, किस परिस्थिति यानी सिचुएशन के अंदर हमें कौन सा Preposition लगाना है। दोस्तों कई सारे वीडियोस निकल गए और अभी कई और वीडियो बाकी हैं सिर्फ इस बात को बताने के लिए कि कौन से वर्ड के साथ कौन सा Preposition लगेगा। ये बहुत जरूरी है आपका समझना। तो दोस्तों हियर के साथ फ्रॉम, हियर के साथ ऑफ और हियर के साथ बाय।
हियर फ्रॉम अ पर्सन, किसी इंसान से सुनना, यानी कोई इंसान से बात आना, कोई इंसान से फोन आना। हियर फ्रॉम यानी कोई इंसान से बात सुनना, कोई और इनिशिएटिव ले रहा है आपके लिए। जैसे I have not heard from you for a long time. दोस्तों हियर का सेकंड और थर्ड फॉर्म होता है हर्ड, ये ध्यान रहे, ईडी नहीं आता है, बस एच ई आर डी लग जाता है, हर्ड। तो हम ये कह रहे हैं कि मैंने बहुत समय से तुमसे कोई बात ही नहीं करी, यानी तुमने मुझे फोन नहीं लगाया, इनिशिएटिव तुमने नहीं लिया है। I have not heard from you, तुमसे बात शुरू नहीं हुई है, मतलब तुमने कभी फोन नहीं लगाया यार मुझे, ऐसा जब हम कहते हैं। हियर ऑफ समथिंग का मतलब है कि भैया इस बारे में सुना मैंने। I heard of this event in Mumbai and rushed back to rushed back to Delhi. मैंने इस इवेंट का मुंबई में सुना, इसके बारे में सुना, यानी हर्ड ऑफ किसी चीज के बारे में सुनना। एक तो किसी इंसान से सुनना, हर्ड फ्रॉम, किसी चीज के बारे में सुनना, हर्ड ऑफ। तो यहां पे क्या आ जाएगा, मैंने इस इवेंट के बारे में मुंबई में सुना और वापस रश्ड बैक, यानी फटाफट से वापस आ गए हम कहां पे, दिल्ली में आ गए। दोस्तों आज का आखिरी वर्ड है दोस्तों हियर बाय। हियर बाय का मतलब है हियर बाय पोस्ट या थ्रू कम्युनिकेशन, कोई चीज के माध्यम से सुनना इज हियर बाय. जैसे I heard by a letter about his uncle's death, उसके अंकल की मृत्यु के बारे में किसके द्वारा सुना हमने, एक लेटर के द्वारा, पोस्ट के द्वारा, किसी ना किसी माध्यम के द्वारा, किसी माध्यम के द्वारा, यहां पे किसी इवेंट के बारे में और किसी इंसान से। तो हमने देखा दोस्तों हियर के साथ फ्रॉम कब, ऑफ कब, बाय कब, और इसी तरीके से गुड के साथ एट और फॉर, ग्लैंस के साथ एट और थ्रू, गार्ड के साथ अगेंस्ट और फ्रॉम। तो कई सारे वर्ड्स हमने देखे इस वीडियो में। इसी तरीके से एवरी डे हम वीडियो लेके आ रहे हैं, बस आप हमारे साथ बने रहिए आपके प्यारे चैनल पे दोस्तों, जिसका नाम है Digital Tyari। धन्यवाद।
Please like, share, subscribe Digital Tyari.